तो हेलो गाईस केसाब सभी लोग स्वागते कोर निव गैम प्ले में और आज हम दुबारा से खेलने जा रहे है हाड़कोर माइनक्राफ्ट सर्वाइवल तो गाईस पिछले एपिसोड में आप लोगों ने देखा था कि मैंने लाइबेरियन विलेजर के लिए एक आलक से घर बना दिया था नॉर्मल माल लो यार आप लोग ठीक है ज्यादा बड़ा नहीं है बाकि एक बात में बता दू अभी तो देखो इस काम की प्रोसेस चल रही है लेकिन आगे जो अपना नॉर्मल विलेजर वाला घर है उसमें भी बाइस ही विलेजर रहेंगे लाइबेरियन ओके तो अभी दो विलेजर उदर की साइड वाले घर में ले जाने की तयारी कर रहा हूं तो इसलिए मैंने यहाँ पर रेल और पावरेड रेल लगा दियें और अब मैं रेड़ स्टॉन टॉर्च लगा रहा हूं गाईस ताकि जो अपनी पावरेड रेल है उसको पावर मिल सके ठीक है त पिर वो शायद Liberian Villager बन जाएंगे। वैसे अगर नई बनेंगे तो मैं बना ना जानता हूं यार गाइस। ओके यहां से रास्तर रहेगा और इस जगा से Liberian Villager अंदर की साइड में आ जाएंगे। यार तोड़ना तो पड़ेगा थोड़ा सा ओके चलो तोड़ दिया मैंने अब विलेजर सीधा आके यहाँ पे अंदर गिर जाएगा अब देखो दोनों घर पे मैंने मतलब रेल बिछाईए गाइस ओके आप लोग देख सकते हैं अब इसमें तो आके गिर जाएंगे विलेजर लेकिन उदर की साइड में मुझे कुछ आलग भी तैयारी करनी पड़ेगी उसमें जो रेल है वो मुझे नीचे तक बिछानी पड़ेगी चलो अब उदर की साइड में चलते है और गाईस आप लोग एक बात देखो कि मैंने जो ये रेल है ये कहाँ पे से होकर निकाली है मतलब जो अपना एनिमल का फार मैंना उसके उपर से होकर निकाल दी मैंने सोचे कि यार गुमा फिरा के निकालू उससे अच्छा है कि यहीं से निकाल देता हूं रास्ता उरत तेरी यार गोलेम देखो गाईस कहाँ पे स्पोन हो रखा है यार इसमें मैंने कुछ जादा ही जगा छोड़ दी इसलिए देख लो गोलेम बाहर स्पोन नहीं हुआ उपर की साइड में स्पोन हो गया इसमें यार गाईस कुछ ना कुछ लगाना पड़ेगा उपर की साइड में है न देखो नई तो गोलेम चाचा यहीं पे स्पोन होते रहेंगे तो अपना कोई फायदा ही नहीं रहेगा मतलब अपने विलेज में गूमने चाहिए ये वाले गोलेम वैसे मुझे लगा नहीं था यार गाइस मैं मतलब ये घर बनाया है ना उसके बाद मैं आज पहली बार उपर का इससा तोड़ के देखा हूँ और उसमें मुझे गोलेम मिला यार यार बाहर स्पॉन होना चाहिए जो वो इतनी छोटी सी जगा में स्पॉन हो गया गोलेम बताओ यहां पर मुझे यार एक मिनट यार अगर मैं यहां पर डर्ट का ब्लोक लगाऊंगा तो विलेजर भी भाग सकते है ओके चलो अब नहीं जाएंगे बाहर यार दिमाख लगाना पड़ता है गाइस ठीक है तो यहां पर मैं विलेजर को बेहजने की तैयारी कर लेता हूँ थोड़ी सी ओके तो गाइस यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि मैंने रेल लगा दिया और अब मैं माइन कार्ड रग दिया हूँ यहां पर अब बस यहां पर कोई विलेजर आके इसमें बेड़ जाए फिर उसके बाद यह सीधी जाके रुकेगी उदर वाले घर में ओके तो किसीना किसी को बेठाते यार गाइस इसमें और मैं ऐसा विलेजर लेकर जाओंगा गाइस उधर की साइड में जो मतल sillा जिस से मैंने अभी तक ट्रेडिंग नहीं की है ओकी नया विलेजर चाहिए और यहां पर ज्यादतर विलेजर नए है अभी तक मैंने किसी से ज़्यादा ट्रेडिंग नहीं की है पावरेड रेल मैंने अच्छी तरह से दबा के मतलब लगाईए यार गाईस लेकिन ये तो बीच में अटक गया ओके चलो मैंने याप रेल ही नहीं दी तो अटकेगी न यार गाईस क्या यार क्या दिमाग है मेरा रात भी हो जाएगी तो जल्दी से इसको पेक कर देते है फिर बाद मैं बचा कुछा काम कर देंगे अभी तो मैं डर्ट से पेक कर रहा हूँ यार गाईस बाईस सब ये क्या हुआ ये वापस क्यों आया यार ये सिस्टम समझ में नहीं आता कि ये लोग वापस क्यों आ जाते है अब यहां पर लफड़ा हो गया यार गाईस अगर ये नीचे गिर गया ना गलती से भी तो भाई फिर उसके बाद में इसको वापस बहजना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा थोड़ा सा संबल के करना पड़ेगा ये काम मुझे मुझे इधर की साइड से और यहां से धक्का देना पड़ेगा गाईस चलो कोई बात नहीं धक्का तो देंगे लेकिन हाँ यहां से यह भी तोड़ता हूँ अब बहसते यार गाईस देखे यह वापस आता है या नहीं आता है मैं यहीं पर रुख जाता हूँ इस जगे से यह तोड़ देते हैं यार गाईस रेल ही तोड़ देता हूँ आ गया यार गाईस वो वापस आ गया मुझे देखना पड़ेगा कि ये वापस अच्छ अच्छ तो यहाँ पे सामने विलेजर रुख गया यार गाईस लेकिन ये रुख क्यों गया यार नीचे तो गिर जाना चाहिए था इसको ओके चलो मैंने गिरा दिया अब इदर की साइड आते है और इस विलेजर को बहसते हैं बीच में गोलेम चाचा भी चड़ गये है रेल पे चड़ना था इसको बताओ इसको भी यही जगा मिली थी और ये हटजा यमदूत यार गाईस फिर से अंदर ही जाना पड़ेगा मुझे तो इसा लग रहा है यार हाँ अंदर तो जाना ही पड़ेगा भाई यार काम पे काम बढ़ जाता है गाईस लेकिन हाँ यह है कि अब मैं बहस दूँगा रात होने से पहले तो चला ही जाएगा यह विलेजर फिर कोई दिक्कत नहीं है बस यह काम थोड़ा सा संबल के कर दूँ अब इसको कर देते है बंद और यह विलेजर तो हो गए सेफ अब उदर वालों का भी काम करना है उनको भी सेफ करना है इसको अंदर गिरा देता हूँ एक बार चल भाई, ओके, तो दोनों गए, अब यहां से कर देते हैं बंद मैं दरवाजे से ओकर जाऊंगा गाईस, मैं ऐसे नहीं जाऊंगा, वहीं से नहीं जाना मुझे तो यह लोगाईस, मैं आ चुका हूँ यहां पे, और इस जगा पे, अभी फिलाल, मैं हाँ, यह वाली वुड लगा देता हूँ यार, यही तो लगी हुई थी, चलो भाई, यह बंद गर दिया मैंने अब इनको निकाल देते हैं बाहर, और इनको खाना वाना खिलाना पड़ेगा गाईस अभी तो यह फार्मर विलेजर ही बने हुए है, यार, वैसे मैंने वर्किस्टेशन यहां पे लगा रखे, लाइबेरेन विलेजर के, लेकिन फिर भी, अब तेरी, देखो गाईस, यह मतलब एक से यह काम हो जाते है, यार, अब देख लो वुड खराब हो गई ना, अब द जाम जाम लगायत है ना, मैंने इसका कोई काम नहीं रहा, तो यह सब कुछ हटा देते है, अब गाईस देखो, मैं आचुका हूँ अपने घर में, और मैं बता दू आप सभी को कि, जो लाइबेरेन का काम था, वो मैंने कर दिया है, आप लोगों के साम नहीं, और उन्हें म मुझे माइनिंग करने से मिली थी, और साती सात मेरे पास में स्टोन भी है, वुड भी है, तो भाई, अब मैं देखो, बनाई लेता हूँ यार, पिष्टन और, ओब सर्वर, क्योंकि मुझे वो बनाना यार, क्या बोलते है, उसको शुगर केन फार्म, ओटोमेटिक, देख मैं ओब सर्वर और पिष्टन बनाके, चेस्ट में रख दूँगा, अब गाईस, इसमें मैं एक चीज देख रहा हूँ कि नेदर क्वाट्स, जो है न, वो ही सबसे ज़्यादा, मतलब इंपोर्टेंट है, मतलब वो मुझे सिर्फ माइनिंग करने से मिलेगी, बाकी और हर मैं कितनी भी ला सकता हूँ, जैसे कि वुड बस ट्री कट करने पड़ेंगे, मैं ले आऊँगा, इस्टोन वो भी मैं मतलब माइनिंग करूँगा, तो मिल जाएगा इस्टोन भी काफी सारा, रेड इस्टोन डश्ट भी विलेजर देते हैं, तो वो काम भी हो जाएगा, ल बर यहाँ सबस्पाँ, जैसे मु54 जो मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि क्रीपर यहाँ पर इस्पॉन हुआ कैसे, मतलब मैंने टोर्च लगा रखे फिर भी क्रीपर इस्पॉन हो गया, और वो ब्लाश्ट भी हो गया, और हुआ भी कहान पर, मतलब जहाँ पे मैरा डौर हुआता ना वहाँ पर तो भाई देखो मैंने पिश्टन और ओब सर्वर बना दिये है ठीक ठाक लेकिन अब अपने पास में स्टोन खतम हो गया है तो मुझे माइनिंग करके और स्टोन लाना होगा फिर उसके बाद मैं और पिश्टन और ओब सर्वर में बनाऊंगा क्योंकि लगबग मुझे यार काफी ज़्यादा ओब सर्वर और पिश्टन चाहिए शुकर केन फार्म बनाने के लिए यार मैं बड़ा फार्म बनाऊंगा और एक नहीं दो दो बनाऊंगा गाईस ताकि अपने पास में शुकर केन या पेपर दोनों की कमी ना रहे मतलब शुकर केन से बनती तो वही है यार मतलब पेपर ही बनती है और पेपर ही मुझे चाहिए ट्रेडिंग करने के लिए ताकि मेरे पास में एमरल्ड हो जाए तो गाईस अपना जो विलेज है ना उसके पास पास में मतलब थोड़ी सी दूर मान लो आप लोग मैं सर्वाइव कर रहा था तो मुझे दो बाते पता चली पहली तो यह कि एक जंगल बायोम है जो की अपने विलेज के पास में है तो वह तो मुझे पहले से पता थी कि मतलब शुरुआत में जब मैं इस वर्ल्ड में स्पॉन हुआ था ना मतलब पहले दिन पर तो तब है ना मतलब मैं उसी जगे स्पॉन हुआ था माइनक्राफ्ट ने मुझे उसी जगा स्पॉन किया था फिर मैं चलते हुँ इदर की साइड में आया और यहां पर मैंने अपना घर बनाया था अपना विलेज बनाया था लेकिन आज मुझे एक चीज और दिखाई दी गाईस वो है एक केओ यह एक नई केओ है और इसमें नजर मेरी पड़ी उपर से तो इसमें मुझे ऐसा लगा कि यार मुझे ड्रीप स्टोन मिल गया यार और जैसे ही फिर उसके बाद मैं नीचे आया तो मुझे पता चला कि यार सच में ये dripstone ही था और dripstone की मुझे जरूरत थी यार guys सच में वो इसलिए कि अगर देखो dripstone अपने पास में रहता है तो हम लोग lava farm बना सकते है और lava farm इसी तरह से बन सकता है जब अपने पास में dripstone हो अब guys देखो dripstone यार कसी केयो में मिल सकता है ठीक है और बता दूँ आप सभी को कि सभी केयो में ये नहीं मिलता है किसी किसी में मिलता है तो अच्छी किसमती मेरी कि मतलब इस केयो में आकर मुझे dripstone मिल गया फिर उसके बाद में मैं दुबारा यहां पर आया मतलब तैयारी करके यार गाइस और अब मैं लेकर जा रहा हूँ यार ड्रिपिश्टोन क्योंकि मुझे लावा फार्म बनाना है यार गाइस क्योंकि लावा काफी ज़्यादा कई जगा पर काम आता है पहली बात तो यह कि मैं फरना से ना वो लावा से ही चलाता हूँ और किसी आइटम से नहीं चलाता हूँ अब गाइस मुझे एक चीज आप से पता करनी है अगर आप माइनक्राफ्ट के अच्छे खिलाडी है मतलब पुराने प्लेयर है तो मुझे एक बात बताओ कि मतलब drip stone के बिना भी हम लोग लावा फार्म बना सकते हैं क्या अगर बना सकते हैं तो मुझे बता देना यार गाईस मुझे तो बस यही तरीका पता है कि भाई drip stone से लावा फार्म बनता है मैंने पिछले वर्ल्ड में भी इसी से बनाया था लेकिन क्या पता यार देखो कोई और भी तरीका होता हो तो आप लोग बता देने यार ताकि मुझे भी पता चल जाए यार इतना dripstone काफी रहेगा यार guys है न देखो अब मुझे लग रहा है कि मैं यार यहां से जाओं क्यूंकि अगर ज़्यादा देर रुकूंगा न तो कोई जोम भी फेक देगा मुझे उठा के नीचे और जो कट किया है न मैंने dripstone वो भी चला जाएगा इस dripstone को यार मैं पहुचाना चाहता हूं अपने विलेज तक चलो भाई नीचे से जोम भी आ भी रहा है उसका नाम लिया और वो आ भी रहा है यार वो मुझे याद कर रहा है तो चलो मैं उपर की साइड में चला जाता हूं गाईस यहां पर आइरन भी है लेकिन अब आइरन का क्या घाम यार अपने पास में आइरन फार्म बन चुका है यार यहां पर और ड्रिप इस्टोन है लेकिन यार अब बीच में इधर की साइड में मैं रुक के ले नहीं सकता हूं तो मैं जाई रहा हूं और वेसे भी देख लो आप लोग की 43 ड्रिप इस्टोन मुझे मिल चुका है तो इतना काफी रहेगा यार कितना बड़ा फार्म बनाऊंगा यार इतना ही काफी है उपर के साइड से पानी आ गया लेकिन सही रहा कि मतलब मेरे उपर नहीं आया साइड के ब्लोक से आया था पानी वाई साब मुझे लगा कि यार मतलब के खतम हो गई मैं बाहर निकलने वाला हूँ लेकिन अभी तो यार मैं काफी नीचे हूँ इतना नीचे मैं यार मतलब पानी में से होकर ही गया था गाईस यह जो सामने पानी गिर रहा है न उपर से उसी में से होकर मैं गया था यहां पे मुझे बच बच के चलना पड़ेगा गाइस तो गाइस देखो जो dripstone मुझे मिला था वो तो मैंने रख दिया था अपने घर में ले जाकर चेस्ट में ठीक है उसके बाद में मुझे एक चीज की और तलाश थी वो होती है बेरी बेरी मुझे इसलिए चाहिए थी क्योंकि मुझे गॉल्ड फार्म बनाना है आने वाले टाइम में और उसी की तैयारी में अभी से करने लगा हूँ तो देखो बेरी इसलिए चाहिए वो जो jombi होते है गॉल्ड फार्म में जाती है तो बेरी से अच्छी मुझे कोई चीज नहीं लगी गाइस इसलिए देखो मैंने पिछले वर्ड में भी जो गॉल्ड फार्म बनाया था वो बेरी से ही बनाया था एसेमपी में भी मैंने जो किल चेंबर बनाया था वो भी बेरी से ही बनाया था और यहां पर भी हम ल जा रहा हूँ तो बीच में तो जंगल बायोम आ चुकी है गाइस और मुझे इतना तो पता है कि जंगल बायोम में तो बेरी मिलने का कोई चांस नहीं रहता है क्योंकि बेरी कुछ अलग बायोम में मिलती है यार जहां पर वो लंबे लंबे ट्री रहते है ना यार मतलब जिन बहुत दिरे-दिरे बनेगा और अगर बेरी के जाड मेंने लगा दिये तो फिर गोल्ड भाई बहुत स्पीड से बनेगा तो यहाँ पर मुझे बेम्बू मिल चुके है गाईस यार जंगल बायों में चल रहा हूँ अभी में और मैं आगे बढ़ता जा रहा हूँ अपने विलेश से मतलब दूर जा रहा हूँ मैं और बाकिया आप लोग देख सकते हैं मैं बेड लेकर आया हूँ अपने घर से क्योंकि अभी भाई हम लोग अपने वर्ल्ड में सर्वाइव करने के लिए निकले है अब देखते हैं क्या क्या मिलता है रास्ते में अगर कुछ भी जरूरी आइटम मिलेगा तो वो सब कुछ इस वर्ल्ड में गया नहीं हूँ सर्वाइव करने के लिए हाँ मतलब अपने विलेज के पास-पास में जरूर मैं घूम चुका हूँ तो अभी तक रात नहीं हुई थोड़ी सी देर रुखना पड़ेगा गाईस चलो रात होने का इंतजार करते हैं वैसे मैं यह सोच रहा तो थोड़ी सी देर इंतजार करने के बाद मैं फिर रात हुई और फिर मैं बेड़ पर अपने सो गया वैसे मैंने कुछ जादा जल्दी ही बेड़ लगा दिया यार गाईस ऐसा मुझे लगा तो चलो बैम्बू तो मैंने अपने बेग में ले लिया है यहां पर काफी सारे बेम्बू यार गाईस इदर की साइड में केओ आ गई लेकिन अब मुझे केओ से बचके और आगे की साइड में बढ़ना है चलो बाई इदर की साइड में बढ़ता जाता हूँ मैं मतलब एक साइड ही आगे बढ़ रहा हूँ गाईस ओके और मैं यह देखना चाता हूँ क उदर की साइड में मुझे क्या मिलता है फिर अगर इदर की साइड में बेरी नहीं मिली काफी दूर जाने के बाद में भी तो फिर दूसरी साइड चलेंगे अब मैंने क्या है कि घर की जो कोडिनेट्स है मेरे घर की उसको मतलब मैंने याद कर लिया है एक screenshot खीच के रख लिया है मैंने अपने पास में ताकि मैं वहाँ पर दुबारा जा पाऊँ यार एरिया काफी गजब का आ चुगा है यार गाईस देख लो आप लोग लेकिन बायों अभी तक वेसी ही चल रही है जैसी मेरे विलेच के पास में है बाईस देखो वेसे तो मैं पूरी तयारी करके निकलाऊं गाईस अपने पास में एक्स पिकेक्स दोनों है बेड़ भी है खाने का भी पूरा जुगाड करके निकलाऊं बाकि मुझे वाटर मेलन जंगल बायोम से मिल गया था उरे यार जादा प्रो बनने की बाते ना करो यार देखो अभी में गिर जाता यार गाईस गिर तो गया लेकिन बज गया मैं इधर की साइड में भी केयो आगई मुझे लगा नहीं थे कि ये केयो है खेर चलो आगे बढ़ते हैं गाईस हम लोग अभी तो पता नहीं कितना दूर और जाना पड़ेगा यार बेरी यहां पे तो मिलने से रही ऐसी बायोम में नहीं मिलती है बेरी वो बायोम में मतलब जानता हूं यार गाईस वो मैं देख कर ही बता दूँगा जब बायोम आएगी अब उसमें बेरी मिले या ना मिले वो एक अलग बात है लेकिन उस बायोम को देखकर मैं बता दूँगा कि भाई यहाँ पे बेरी मिलने के चांस है फिलाल मुझे सामने के साइट में एक विलेज दिखाई दे रहा है लेकिन अभी उस village पे चलके हम कुछ नहीं करेंगे आते टाइम इस village को लूटेंगे तो guys ये अच्छी बात रही कि रास्ते में village आ गया अब मुझे क्या है कि थोड़ा निशानी के लिए ये याद रहेगा कि इस तरह का village आये था रास्ते में और मैं सही रास्ते से जा रहा हूँ वापस अपने घर पे ठीक है मतलब आते टाइम के बाते ये अभी तो मैं मतलब आगे बढ़ता जा रहा हूँ यहाँ पे ऐसा पानी क्रोस नहीं आ रही इधर की side सा सकते हम लोग तो guys अपना जो world tour है मतलब कि अपना world का जो survive है वो जारी रहेगा और बागे आप लोग बने रही है हमारे साथ और minecraft का next video जरूर देखना guys मैं बेरी ढूंड के रहूँगा वैसे सोचा यह यह अब बागी ना मिले तो यार मैं कुछ कह नहीं सकता हूँ तो बस आज के लिए इतना ही अगर आज के यह video आप सभी को पसंद आया हो तो video को कर दीजे like और channel को कर दीजे subscribe अगर आपने अभी तक हमारा facebook page follow नहीं किया है तो जल्द से जाईए follow कीजे वहाँ पे भी हमारे video देखिए facebook page का link आपको हमारे video के description में मिल जाएगा तो हम मिलेंगे एक और new gameplay में तब तक के लिए बाई